Hello my dear students, how are you all? I hope, सब लोग बढ़िया हूँ. ठीक है? चलिए. तो लास्ट वीडियो में हमने addition किया था. कैसे किया था? count in groups of two. टू-टू के groups में share करकर फिर उसके बाद counting की थी. तो मैंने आपको हूंबग भी दिया था PDF में. I hope so. सब ने अपना हूंबग complete किया है. ठीक है? तो आज हम कर रहे हैं arrange in ascending order. क्या है ये? ascending order में arrange करना है हमको. ascending order means increasing order. मतलब पहले सबसे छूटा नमबर लिख देंगे, फिर उसके बाद उससे थोड़ा सा बड़ा, फिर उससे थोड़ा सा बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा. ऐसे increasing order में. राइट? चलो तो करते ह नमबर बन इसमें सबसे चोटा नमबर पहले ढूंते हैं So, the smallest is seven, right? Seven पर मैंने कर दिया round कि मैंने ये नमबर यूज कर लिया है अब ये जो four numbers बचे हैं, चार नमबर इसमें से सबसे चोटा वाला इसमें से सबसे चोटा कौन सा है? Eighteen, तो यहाँ पर लिख दूँगी मैं Eighteen, right? अब इसको मैं round कर देती हूँ अब बचे तीन नमबर, right? इसमें से सबसे चोटा नमबर है Twenty five, right? तो मैंने इसको भी round कर दिया अब बचे दो नमबर इसमें से, इन दोनों में से सबसे चोटा है Thirty nine और लास्ट में बचा 45 So, this is how you have to do a range in ascending order ठीक है? सबसे चोटे नमबर पर स्टार्ट करेंगे सबसे चोटे नमबर से स्टार्ट करेंगे और end करेंगे सबसे बड़े नमबर तक Right? चलिए, अब कोशन नमबर टू तो सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे चोटा नमबर ढूंड कर लिख देंगे So, इसमें सबसे चोटा है Nine उसके बाद यह जो नमबर से बचें इसमें से सबसे चोटा है Nineteen So, I'll write here Nineteen अब जो यह तीन नमबर बचें इसमें से सबसे चोटा है Fifty-nine तो यहाँ पर लिख देंगे Fifty-nine और अब इन दोरों में से कौन सा सबसे चोटा है? Sixty-nine अब बचा Seventy-nine Right So, हमने सबसे चोटे नमबर से स्टार्ट किया फिर increase करते गए increase करते गए increase करते गए और last में सबसे बड़ा नमबर लिख दिया Right Now, number three सबसे चोटा इसमें से कौन सा है? Twenty-seven लिख दिया यहाँ पर twenty-seven उसके बाद कौन सा नमबर आएगा? उसके बाद आएगा seventy-two उसके बाद seventy-nine अब इन दोरों में से eighty last में ninety Right हैन एकदम simple चलिए अब करते हैं fourth one 89 लिखा है मलब की 89, 12, 21, 95 and 59 इस में से सबसे चोटा कौन सा हुआ? 12 I'll write here 12 अब 89, 21, 95 और 59 में से सबसे चोटा कौन सा है? 21 यहाँ पर लिख दिया 21 89, 95 और 59 में से सबसे चोटा है 59 अब 89 और 95 में से सबसे चोटा है 89 अब लास्ट में आएगा 95 फिफ्ट फिफ्ट फाला करते हैं 46, 37, 59, 62 and 71 इस में से सबसे चोटा कौन सा हुआ? 37 46, 59, 62, 71 में से सबसे चोटा है 46 59, 62 and 71 में से सबसे चोटा है 59 62, 71 में से सबसे चोटा है 62 और लास्ट में 71 राइट? चलिए अब नमबर 6 कर लेते हैं 24, 14, 16, 21 और 11 में से सबसे चोटा है 11 और अब 24, 14, 16 और 21 में से सबसे चोटा है 14 अब 24, 16 और 21 में से सबसे चोटा है 16 24 और 21 में से सबसे छोटा है 21 Last में 24 So this is how you have to do Arrange in ascending order ठीक है? सब लोग को ये अपनी notebook में फिर से practice करना है ठीक है? This is your revision तो आपको फिर से practice करना ही पड़ेगा Okay my dear students, thank you